मॉनिंग चिल्डन ऑनलाइन क्लास क्लास फर्ष्ट सब्जेक्ट हिंदी पार्ट सोला कवा और लोम्री देखे यह आपके बुक में क्या है एक चित्र कथा दिये हुई है मतलब इसमें देखे क्या लिखा है कि यह कहानी आपने कई बार सुनी होगी चित्रों के अनुसार कहानी को हमें क्या करना है अपने सब्दों में लिखना है तो आज मैं यह चित्र देखके आपको यह कहानी बता रही हूँ इसे आपको क्या करना यहां पे भरना है और इसे क्या करना है याद करना है तो देखे यह कहानी पढ़ने का हमारा क्या उद्दे गई है पेड़ना दी गई है क्योंकि कुछ लोग क्या होते हैं बहुत चलांकी दिखाते हैं चाप लूस होते हैं आपके मने मन की बात करते लेकिन पीट पीछे वह आपका बुरा सोचते ऐसे लोगों से हमें क्या रहना चाहिए साप धान रहना चाहिए तो आएए हम अपनी चित्र कथा पढ़ते हैं तो देखो किसी जंगल में क्या रहता था एक लोमडी रहती थी वह बहुत चलांक थी एक दिन उसे बहुत भूंख लगी और वह भोजन की खोज में निकली चलते चलते वह एक बाग में पहुंची वहां लोमडी ने देखा कि एक पेड के डाल पे एक कवा बैठा है और उसकी चूँच में क्या था एक रोटी का टुकड़ा था तो उसके रोटी को टुकड़े को देखकर रोमडी के मूह में पानी भराया फिर उसके बाद क्या हुआ रोटी का टुकड़ा पाने के लिए वह क्या करने लगी उपाय सोश लगी देखी इस पर उसका रोटी का टुकड़ा देखकर उसका क्या हुआ मूह में पानी आ गया फिर नेक्स्ट चित्र देखी अपना ये वाला इसमें क्या है कि रोटी का टुकड़ा पाने के लिए वह उपाय सोचने लगी वह कवे से बोली कवे तुम कितने सुन्दर हो तुम्हारी आवाज आज भी अवसी ही बहुत मीठी होगी मैं तुम्हारी मीठी बोली सुनना चाहती हूं कवा लोमडी की चापलूसी भरी बातों से बहुत खुस हुआ उसने जैसे ही बोलने के लिए अपनी चोच खोली और रोटी का टुकड़ा नीचे धरती पर गीर गया लोमडी ने उसे उठ खाकर खा लिया और बेचारा कवा देखता ही रह गया तो देखें यह हमारी क्या है चित्र कथा है मैं इसका एक बार और आपको रिवीजन करें दे रही हूं जिससे आपको यह याद हो जाए और आप इसे अपनी बुक में लिख सकें देखें किसी जंगल में एक लोमडी र वह एक बाग में पहुची महा लोमडी ने देखा कि पेड की डाल पर एक कवा बैठा है और उसकी चोच में रोटी का एक टुकड़ा है तो लोमडी के मुँ में पानी भराया रोटी का टुकड़ा पानी के लिए वह उपाय सोचने लगी वह कवे से बोली कवे तुम बहुत सुन्दर हो तुम्हारी आवाज भी अवसी ही बहुत मेची होगी मैं तुम्हारी मेठी बोली सुनना चाहती हूँ कवा लोमडी की चापलूसी भरी बातों से बहुत खुस हुआ उसने जैसे ही बोलने के लिए अपनी चोच खोली रोटी का टुकड़ा नीचे धर्ती पर ग लिया और बेचारा कवा देखता ही रह गया तो यह बताए बच्चों हमें इस कहानी से क्या सिक्षा मिलती है हमें इस कहानी से यह सिक्षा मिलती है कि हमें धूर्त लोगों से सतर्क रहना चाहिए चापलूसों से साबधान रहना चाहिए क्योंकि आपने देखा कवा कैसे हो होता है और उसकी जो आवाज होती है वह भी बहुत करकस यानि वह एक भी अच्छी नहीं लगती है फिर भी देखें वह लोड़ी उसको किस तरह से मिचापलूसी करकर उसके रोटी को मुह से गिरा दिया वह क्या कहती है कि कववे तुम तो बहुत सुंदर हो तो तुम्हारी है ढ़ाज भी बहुत सुंदर होगी क्यों उसने ऐसा क्यूं कहा क्योंकि योजाना कि कववा अगर मूह से बोलेगा या बात करे लोगों से हमें क्या करना चाहिए थोड़ी से साब धानी बना कर रखनी चाहिए और अपना काम खुद करना चाहिए यह आपका लेशन यह आपका पार्ट था यही पर खतम हुआ है नेक्स्ट डे हम आपको नेक्स्ट स्टोरी लेके आएंगे थैंक यू